अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे हैं, खैरियत से हैं, खुश रहें, आबाद रहें। तो आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार केक जो कि बचपन में खाया जाता था और सब आप सब ने भी खाया होगा यकीनन। तो चलें जी रेसिपी शुरू करते हैं। अच्छा जी, यहाँ पर हमने लिए हैं तीन अदद अंडे, तो इनको एक एक करके तोड़कर तो हमने बाउल में डाल लिया है। आधी प्याली ली है चीनी, साबुत चीनी है, दानेदार चीनी, ठीक है। और इसको हमने अच्छे से बीट कर लेना है। अच्छा जी, जो ये केक हम बना रहे हैं तो ये आपने बचपन में बहुत ज़्यादा खाया होगा, हमने तो बहुत ज़्यादा खाया है। तो मैंने सोचा चलें आज इसको बनाते हैं घर पर। अच्छा जी, इसको ना मैं बाउल को इस तरह से उठा कर ना तो इस तरह से भी इसको बीट कर लेती होती हूँ, तो बड़ी आसानी से इस तरह से बीट हो जाता है। अगर बाउल को सीधा रख के करती हूँ तो बहुत ज़्यादा छींटें उड़ती हैं, तो मैं इस तरह से भी कर लेती हूँ, ठीक है। तो आपसे भी अगर ऐसा मसला हो आपके साथ भी, तो आप इसको बाउल को हाथ में उठाएं और इस तरह से बीट कर लें, बड़ा अच्छे से बीट हो जाता है। और जो ये विस्क हैं ये अच्छे से इसमें डिप हो जाते हैं। तो ये देखें, इस तरह से बीट कर लेंगे। अच्छा जी, शुगर और जो अंडे थे इनको हमने अच्छे से बीट कर लिया है। अब हम डालेंगे इसमें आधी प्याली ऑयल, और इसको हमने बहुत ज़्यादा बीट नहीं करना, बस हल्का सा बीटर चलाएंगे और बस हल्का सा बीट करेंगे इसको। अच्छा जी, अगर आप कप से लेंगे तो आपने आधा कप ऑयल लेना है, ठीक है। शुगर लेंगे आप आधा कप, तीन अदद अंडे लेंगे, ठीक है। कप का नाप बता रही हूँ, अगर आप कप से बनाएं तो आपको अगर समझ ना आ रही हो, वैसे अगर ग्राम से देखेंगे तो 125 ग्राम है जो हमने शुगर डाली है वो, और 125 ग्राम है ऑयल। तो यहाँ पे हमने डाला है लेमन एसेंस, तीन से चार कतरे मैंने इसमें डाले हैं। और इसमें मैं थोड़ा सा ना फूड कलर डाल रही हूँ, तो ये ऑरेंज कलर है, तो ये कैमरे में जो है रेड कलर नज़र आया है, लेकिन ये ऑरेंज कलर है। तो मैंने बस थोड़ा सा डाला है जस्ट इसको अच्छा सा प्यारा सा खूबसूरत सा कलर देने के लिए। अच्छा जी, अब जो है इसमें जाएगा मैदा। हाफ़ टी स्पून मैंने बेकिंग पाउडर लिया है, तो इसमें इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। एक प्याली है मैदा, कप से लेंगे तो एक कप मैदा बनेगा, अगर आप ग्राम से लेंगे तो 125 ग्राम होगा, ठीक है। तो इसको हम थोड़ा थोड़ा करके इस मिक्सचर में डालेंगे, एकदम से सारा नहीं डालेंगे। और इसको हल्के हाथों से इस तरह से एक ही डायरेक्शन में घुमाएंगे। बस आपने एक बात का ख्याल रखना है कि आपने इसको बहुत तेज़ तेज़ हाथों से नहीं घुमाना, बस एक ही डायरेक्शन में हल्के हाथों से इसको घुमाते जाएंगे। उल्टा सीधा करके इसमें चम्मच बिल्कुल नहीं करना।
नहीं तो जो जितना ये बैटर है ये सारा जो है ना ये नीचे बैठ जाएगा, तो केक भी ख़राब बनेगा। तो बस थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएंगे, हल्के हाथों से घुमाते जाएंगे इसको एक ही डायरेक्शन में। अगर आपको लगे कि मैदा जो है वो नीचे बैठ रहा है तो जैसे अभी मैंने स्पैचुला से किया है तो आप इसी तरह से करें तो मैदा जो है वो ऊपर आ जाएगा। फिर आप आसानी से इसको ये देखें इस तरह से, ये देखें इस तरह से आपने करना है तो बहुत ही आराम से हो जाएगा। अच्छा जी, पतीला मैंने रखा हुआ है प्री हीट होने के लिए। तो जैसे ही पतीला गर्म होगा तो हमारा ये बैटर भी जो है ये सारा रेडी हो जाएगा। तो मोल्ड भी हमने रेडी करके रखा हुआ है और उस मोल्ड में हमने ऑयल लगाकर ग्रीस करके उसको अच्छे से रखा हुआ है। तो ये देखें इसमें हमने ऑयल लगा के तो इसको रखा हुआ था। तो ये चीज़ें जो है ये पहले से आपने रेडी करके रखनी है, ठीक है। तो केक का जो अमेज़ा है सारा इसमें डाल लेंगे। तो सारा आपने बाउल को जो है वो अच्छे से साफ़ करना है ताकि जो इसमें लगा है जितना भी अमेज़ा तो ये ज़ाया ना हो, ठीक है। और वैसे भी कोई चीज़ ज़ाया मत किया करें, ठीक है। तो चलें जी, केक का हमने सारा बैटर इसमें डाल लिया है और पतीले में रख लिया है। तो 35 मिनट के बाद हमारा केक जो है मज़ेदार सा केक जो है ये रेडी हो चुका है। तो अभी हम दिखाते हैं आपको। तो ये देखें, नाइफ़ से इस तरह से चेक कर लें। तो ये देखें, तो केक हमने मोल्ड से निकाला है। तो ये देखें माशाल्लाह से कितना अच्छा सा कलर आया है और कितना अच्छा बना है ये, और कितना स्पॉन्जी सा बना है। इतना सॉफ्ट और इतना मज़े का ये केक बना है ना। तो आप भी जब बनाएंगे तो उम्मीद है कि आप मुझसे अच्छा और बहुत ही मज़े का बनाएंगे। अच्छा जी, तो यहाँ पे केक की हम कर लेते हैं कटिंग, फिर बाद में करते हैं इसको क्या वो बताती हूँ आगे। तो कटिंग से ही आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि ये कितना सॉफ्ट और कितना मज़े का बना है, बहुत ही सॉफ्ट बना है। तो चलें जी, केक की हमने कर ली है कटिंग। तो ये जो केक था ये मिनटों में ही ख़त्म हो गया था। चलें जी, केक को साइड पे कर लिया है हमने कटिंग करके। तो यहाँ पे ना मेरे पास शीरा है जो कि मेरे पास पहले से पड़ा हुआ था।
मैंने जो है वो बनाई थी चमचम तो उस, उसका जो शीरा बचा हुआ था वो मेरे पास पड़ा हुआ था। तो मैंने उसी शीरे को थोड़ा सा पानी डाल के तो मैंने गर्म कर लिया था इसको। तो वैसे अगर आप इस रेसिपी के लिए शीरा बनाएँगे तो एक कप होगा चीनी का और एक ही कप होगा पानी का। तो उसको आपने गर्म कर लेना है पैन में, चीनी को पिघलने देना है, ठीक है? चीनी और पानी इकट्ठा डाल के। और जो है चीनी को हमने इस शीरे को हमने एक तार, दो तार नहीं बनाना, बस एक से दो उबाल आएँगे तो ठंडा होने के लिए छोड़ दें उसको, फिर उसके बाद इस, इसको इस्तेमाल करें, ठीक है? तो गरम गरम हम केक के ऊपर इसको इस्तेमाल नहीं करेंगे इस शीरे को, ठीक है? और इसके लिए हमें चाहिए नारियल का बुरादा, जो कि मैंने एक प्लेट में डाल दिया है, नारियल का बुरादा। तो अब हम केक का एक पीस उठाएँगे तो इस शीरे में डिप करेंगे। तो शीरा आपने ठंडा करके इस्तेमाल करना है, आपने गरम गरम इस्तेमाल नहीं करना, ठीक है? शीरे में डिप करके तो फिर हमने इसके ऊपर लगाना है नारियल का बुरादा। तो यकीन करें ये केक आपको इतना मज़े का आपके बचपन की यादों में ले जाएगा। <laughs> तो आपको मज़ा आ जाना खा के। आप ख़ुद बनाइएगा घर पर और खाइएगा और अपना बचपन इंजॉय कीजिएगा। तो हम तो बड़े शौक़ से और मज़े से खाया करते थे। तो जब ये केक लेने जाते थे तो कहते थे वो नारियल वाला केक दे देना। तो बहुत ही मज़े का लगता होता था। तो आज घर पर बनाया है पहली बार तो वाकई ये अपने हाथों से बना हुआ बहुत ही अच्छा। और एक बार बचपन याद आ जाता है कि ये खाया करते थे। तो आप भी घर पर बनाइएगा, ये देखिए माशाल्लाह से बहुत अच्छा और बहुत ही मज़े का बना है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अच्छा जी, आपको मैंने बताना था कि मैंने इतने दिनों से वीडियो जो है वो अपलोड क्यों नहीं की और नहीं कर पाई। तो एक तो ये था कि मेरी सास अम्मी जो है उनकी डेथ हो गई, उनकी बहन की डेथ हो गई और मेरे मामू की डेथ हुई, जिसकी वजह से जो है मैं वीडियोस जो है वो अपलोड नहीं कर पाई। तो आप सबने जो है ना, आपने ज़रूर दुआ करनी है जो दुनिया से चले गए हैं उनकी मगफ़िरत के लिए। तो बस यही वजह थी कि मैं वीडियोस जो है वो अपलोड नहीं कर पाई। तो आपको अंदाज़ा तो होगा कि फिर बस आ, किस तरह से और क्या हालात होते हैं, क्या सूरत हाल होती है। तो बस आप सब दुआ कीजिएगा। तो चलें जी, मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना रखें बहुत सारा ख्याल और अपने प्यारों का।